नमस्कार दोस्तों इनफाइनाइट शिवा चैनल में एक बार फिर से आप सब का स्वागत है मैं आशा करता हूँ कि आप सब की साधना बहुत अच्छे से चल रही होगी और जैसा कि थमनिल से आपको पता लगी गया होगा कि मैं आज आपके सामने मातारा की साधना के बारे में बात करने जा रहा हूँ जी हाँ ऐसी साधना और एक ऐसी देवी जिससे अधिकतर लोग बहुत डरते हैं क्योंकि इनका रूप जो है वो बहुत ही विक्राल है और इनका रूप बहुत ही ज़्यादा भयानक है जो की सच भी है और साथ ही साथ जो इनकी साधना है वो भी काफी कठिन है थोड़ी जटिल है परंतु याद रखेगा इतना भयानक स्वरूप रखने वाली देवी का जो हिर्दा है वो इतना ज्यादा कोमल और प्यारा है केवल उन लोगों के लिए जो उन्हें मा के समान पू देखिएगा ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके तो यदि मातारा के बारे में बात की जाए तो जो मातारा का स्वरूप है वो बहुत ही रौद्र स्वरूप है मतलब ऐसा स्वरूप है जिसकी हम और आप कलपना भी नहीं कर सकते और हम अपनी नॉर्मल आखों से उ तो जिस प्रकार एक संसारिक मा अपने बच्चे से अंधा प्रेम करती है। उसी प्रकार जो मातारा है, यह भी अपने बच्चे से एक अंधा प्रेम करती है, मतलब यह अपने बच्चे की ना तो बुराईयां देखती है, ना उसकी गलतियां देखती है, अच्छाई बुराई कुछ भी नहीं, यह केवल अपने बच्चे से प्रेम करती है, और उसकी ख धदकता स्वरूप दिखाई देता है उसे भी मातारा का ही स्वरूप कहा जाता है और मातारा के मुख्य रूप से तीन स्वरूप माने जाते हैं उग्रतारा एक जटा और नील सरस्वती जी हाँ यही इनके मुख्य रूप से तीन स्वरूप माने जाते हैं और जितनी भी दस म महाँ विद्याएं हैं उन में से अगर हम केवल छिन मस्तिका माता को छोड़ दें तो उसके पश्चात कोई ऐसी देवी है जिनकी साधना अत्यदिक जटिल है तो वो मातारा ही है और मातारा की साधना करने के पश्चात एक जो साधक होता है उसको पूरे ब्रह्मान का ग्यान ह होने लग जाता है और सारा ग्यान उसके अंदर से स्वयम ही उत्पन होने लग जाता है उसको सभी विद्याओं का ग्यान होने लग जाता है साधक को वाक सिद्धी प्राप्त हो जाती है मतलब उस साधना के पश्चात फिर वो जो भी बोलता है वो एकदम शत प्रतिशत सच होने लग जाता है क्योंकि ये जो मातारा होती है ये साधक को सर्व सिध्धी दिलाती है अर्थात भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ति करवाती है और जो मातारा होती है इनसे ही अनेको सरस्वती पैदा होती है और इसी वज़े से जब एक साधक मातारा की साधना करता है तो उनके गुरू ने उनको इस पश्ट रूप से मना किया था कि कभी भूल कर भी इस साधना को मत करना परन्तु एक बार जब बाबा जी का अपने मम्मी पापा के साथ कुछ जगड़ा हो गया था उनकी कोई इक्षा थी जो पूरी नहीं हो पा रही थी तो उन्होंने गुस्से म इस साधना को किया था अपने ममी पापा को सबक सिखाने के लिए और ये सोचकर इस साधना को किया था कि इसके पश्ट उनका कुछ बुरा हो जाएगा और तब फिर उनके ममी पापा को कुछ समझ में आएगा या फिर उनको सबक मिलेगा तो जब उन्होंने ये बताया कि ज जो मातारा का स्वरूप प्रकट हुआ वो इतना भयानक था परंतु उसके पश्चाद भी जब उनके पास आई तो उनको एक बच्चे के समान प्रेम करने लग गई एक बहुती वातसल्य का जो एक भाव होता है वो उनके उपर उडेलने लग गई क्योंकि बाबा जी के अंदर जो भाव था वो तो एक बच्चे का ही था और इस वज़े से जब आप एक बच्चे के समान भाव रखके मातारा की साधना करते हैं तो उनका इतना उग्र स्वरूप भी आपको आकर एक मा के समान प्यार करने लग जाता है तो सिर्फ केवल भाव की बात है तो यदि आपका भाव सच्चा है और आप उनसे एक मा के समान ही प्रेम करते हैं तो कभी भी उनकी साधना करने से पहले बिल्कुल भी नहीं घबराईएगा नहीं डरने की ज़रुत है वो तो एक मातरत की देवी है यदि आप उनसे प्रेम करते हैं तो वो आपको आके उतना ही प्यार करेगी और शायद इतना ज्यादा प्यार करेगी जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते और इस साधना का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि इसके पशात आपके कोई भी दुश्मन नहीं रह जाते क्योंकि जो लोग अगर ऐसे होंगे जो आपको पसंद नहीं करते होंगे या तो वो आपके दोस्त बन जाएंगे या तो आपके जीवन से दूर चले जाएंगे और साथ ही आप हमारे WhatsApp नंबर पर मैसेज करके भी हमसे उस विधी को प्राप्त कर सकते हैं और एकदम निशुल की विधी है कोई इसके चार्जिस नहीं है और बहुती सरल और साधारण और इस्पष्ट विधी है जिसको करके आप असानी से मातारा की साधना कर सकते हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नमस्चिवाए